बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Sabir Shafiq. आज न्यू टॉपिक के साथ एक्सेल पे मैं आपको बॉर्डर अप्लाई करना बताऊंगा। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो अपडेट हो सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो स्टार्ट करेंगे अपना आज का टॉपिक। आज के टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा कि बॉर्डर अप्लाई कैसे किया जाता है। तो इसकी एक शॉर्ट कीज़ जो है वो मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो इस शॉर्ट कीज़ के थ्रू आप एक ही शॉर्ट की से जो है वो जितने कॉलम्स सेलेक्ट करना चाहें उतने ही कॉलम्स और जितनी रॉस को कवर करना चाहें तो वो आप उस शॉर्ट की से जो है वो कवर करके आप उसी तमाम सेल्स के ऊपर जो बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ देखें, मैं पहले एक शॉर्ट सीरीज़ की बात कर लेता हूँ कि जैसे मैं यहाँ पर बी टू कॉलम से जो है वो सिलेक्शन बना रहा हूँ कि मुझे यहाँ से जी कॉलम तक और इसके अलावा मुझे ट्वेल्व रॉस, यानी कि अभी मैंने एक शॉर्ट जो है वो रेंज सेलेक्ट की है कि मुझे इस पूरी रेंज के अंदर जो है वो बॉर्डर अप्लाई करना है। तो मैंने यहाँ से ऑल बॉर्डर पे क्लिक किया तो देखें मेरे पास बॉर्डर अप्लाई हो गया। अब शॉर्ट रेंज थी तो मैंने इजीली सेलेक्ट कर लिया। अब मेरे पास कोई टास्क आ जाता है कि आप जो है बॉर्डर नंबर सी से अगर आप स्टार्ट करें और आप ले जाए एन कॉलम तक और इसके बाद नीचे आप हंड्रेड रॉस तक ले जाएं या फाइव हंड्रेड या थाउजेंड या टू थाउजेंड, जितनी भी रॉस हो, तो हमें अगर इस तरीके से सिलेक्शन बनानी हो तो इसमें टाइम लग जाएगा। अब मुझे नहीं आइडिया कि मेरी जो रॉज हैं वो कहाँ तक कंप्लीट हो रही हैं, या मुझे अगर हंड्रेड कॉलम्स कंप्लीट करने हैं तो वो मैं कैसे करूँगा, मुझे सिलेक्शन करने में प्रॉब्लम होगी। तो उसकी एक टेक्निक क्या है, इसकी शॉर्ट की क्या है। तो पहले यहाँ से जो है वो मैं इन बॉर्डर्स को रिप्लेस कर लेता हूँ। अब यहाँ आपको करना क्या है, आपने जो है वो कीबोर्ड से एफ फाइव की जो की है वो आपने प्रेस करनी है। अगर आपके पास लैपटॉप है तो याद रखिएगा लैपटॉप के अंदर ये प्रॉब्लम आती है कि अगर आप सिंपल एफ फाइव प्रेस करते हैं तो वो की काम नहीं करती। जिस तरह हमारे पास F one, F two, F three की जो कीज़ होती हैं वो डायरेक्टली काम नहीं करती, तो आपके कीबोर्ड में एक फंक्शन होता है एफ एन का, तो उसके साथ जो है वो काम होता है। यहाँ देख सकते हैं स्क्रीन पर कीबोर्ड आपको नज़र आ रहा है, ये एफ एन की की है। इस एफ एन की के साथ जो ऊपर टॉप पर आपके पास जो है वो F one, F two, F three, F four, F twelve का जो बटन होते हैं, तो उनके साथ जो है एफ एन यानी इस की को प्रेस करके अगर आप वो प्रेस करेंगे तो काम होगा। अगर आप डेस्कटॉप पे काम कर रहे हैं तो सिंपल आप इस कीवर्ड की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप direct F one, F two press कर सकते हैं। तो हमने करना ये है कि आपने जो है कीबोर्ड से एफ फाइव की जो कीज़ है वो आपने प्रेस करनी है। तो मैंने यहाँ पर एफ फाइव प्रेस किया तो मेरे पास जो है यहाँ पर एक शॉर्ट वे ओपन हो जाएगा यहाँ पर इस तरीके से, गो टू के नाम से एक मेरे पास फंक्शन ओपन होगा। इसमें आपको रेफरेंस देना है। अब रेफरेंस आपको क्या देना है, अगर आप यहाँ पर सिलेक्शन बनाना चाह रहे हैं डी कॉलम से और कौन सी रॉ से, डी सिक्स, तो यहाँ आपको याद रखना है कि डी फाइव वहाँ पर आपको सेल सेलेक्ट पे लाजमी करना है। अभी मैंने जैसे फाइव पे सेलेक्ट किया तो मैं फाइव से सेलेक्ट करूँगा, अगर आपको सिक्स से करना होगा तो आप सेल की सिलेक्शन सिक्स से ही रखेंगे। तो अब आपको ये कॉलम कहाँ तक कवर करना है, जैसे मैं चाह रहा हूँ पी कॉलम तक, तो मैंने यहाँ पर पी प्रेस किया। उसके बाद यहाँ पर अब आपसे पूछा कितनी रॉस कवर करनी है, तो मैं यहाँ पर देता हूँ ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया ट्वेंटी टू। अब इसके बाद मैं यहाँ पर इसको ओके नहीं करूँगा, यहाँ आपको करना है क्या, आपने यहाँ पर शिफ्ट प्रेस करना है, शिफ्ट के साथ ओके करना है। जैसे ही आप शिफ्ट के साथ ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं पी कॉलम तक चला गया और रॉ कितनी ट्वेंटी टू, जो कि हमने रेफरेंस दिया था उसी रेफरेंस के मुताबिक इसने उस पूरी रेंज को सेलेक्ट कर लिया। अब आप इजीली जो है यहाँ से ऑल बॉर्डर पे क्लिक करें तो अब आप देख सकते हैं एक ही वक्त में, यानी इस आपकी शॉर्ट की ने पूरी सिलेक्शन बनाकर आपको जो बॉर्डर अप्लाई करना था वो इजीली हो गया। अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे पच्चीस से हम शुरू करते हैं, मैंने यहाँ पर एफ फाइव प्रेस किया, उसके बाद यहाँ से मुझे के कॉलम तक जाना है तो मैंने यहाँ पर के कॉलम दिया। उसके बाद कहाँ तक करना है, मैंने यहाँ पर दे दिया हंड्रेड रॉस कवर करनी है। तो जैसे ही मैंने ओके किया, और ओके नहीं करना था, यहाँ मैंने मिस्टेक कर दी है, एफ फाइव दोबारा प्रेस करें, यहाँ आपने प्रेस किया डी फाइव से आप शुरू कर रहे हैं तो आपने डी दिया और डी नहीं के दिया आपने, यहाँ पर के कॉलम तक करना है और हंड्रेड रॉज आपको कंप्लीट करनी है और शिफ्ट के साथ आप इसको कर देंगे ओके। तो आप देख सकते हैं हंड्रेड रॉज तक इसने जो है सिलेक्शन बना दी है। उसके बाद जैसे मैं बॉर्डर पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं के कॉलम है और रॉज अगर हम नीचे स्क्रॉल करते हुए आते हैं तो ये हंड्रेड रॉज तक हमारा जो है वो बॉर्डर अप्लाई हो गया, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। तो इस शॉर्ट की से जो है वो आप बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं, जिस तरीके से मैंने आपको आज की क्लास में बताया है। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, शुक्रिया।